आदाब मेरे प्यारे गोईंकंस मुझे उम्मीद है कि आप सब अच्छे से होंगे बच्चो उर्दू में आज का सबक है दो हर्फी जोड पहले हम समझेंगे जोड का मतलब होता क्या है बच्चो जोड माने कोई चीज जुडाना या तोगेदर करना ठीक एक साथ रखना तो यहां पर हम क्या करते हैं उर्दू में दो हरूफ को एक साथ जोड कर लिखते हैं तो वो एक लफज बनता है तो आज हम सीखेंगे ऐसे चार अलफाज कैसे हम हरूफ को जोड के अलफाज पाते हैं पहले हम सीखेंगे आदी शकल के बगार वाले अलफाज जैसा कि आप अपने फोन पे देख सकते हैं यह है अलफ जमा बे जब हम इन दो हरूफ को जोड देंगे तो यह एक लफज बनेगा जो है अब इसको हम पढ़ेंगे अब आप माने नाव अभी डाल जमा सीन बनता है दस जो गिंती में हम काउंट करते हैं तो दस माने टैन दाल जमा लाम होता है दिल दिल का मतलब क्या है दिल मतलब जिस्सम का एक अजसा माने पाट दाल जमा वाव बनता है दो तो जैसे हमने उपर देखा दस वैसे दो भी गिंती में शुमार होता है जैसे दो का मतलब होता है दो तो आज हमने सीखा अब दस दिल दो तो ये थे ऐसे चार अलफाज जो हमने दो दो हरूफ जोड़ कर लिखके अलफाज बनाएं तो मुझे उमीद है कि आपको आज का सबख समझ आया होगा शुक्रिया